हेलो दोस्तो स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल रेल हैल्थ नुस्के में दोस्तो आप भी परेशान है अपने दुबले पतले शरीर को ले करके आपको भूख नहीं लगती है और आपके गाल पिछके हुए हैं उनको आप फुलाना चाते हैं अपनी बोडी के मताबिक तो दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं यहीं बताने वाली हूँ भूख बढ़ाने का बहुत ही अच्छा घरेलू नुस्का यह आप बना सकते हैं अपने घर पे रखें सामान से ही आपके किछिन में जो मौझूद है आप उससे बना सकते हैं और अपनी भूख को बढ़ा सकते हैं यह बहुत ही जादा इफ्यक्टिव नुसका है आप इसको जरूर ट्राई कीजिए दोस्तो तो दोस्तो आपको इसमें लेना है सौफ जैसे कि मैंने लिए छोटा चमच एक सौफ लेना है उसके बाद में आपको जीरा लेना है जीरा आपको चम्मस का चौथाई भाग लेना है इन दोनों चीजों को आपको दोस्तों क्या करना है दोस्तों जीरा और सौफ जो है वो हमारे पेट के पाचन शक्ती जो होती है मतलब पेट का सर्कूलेशन जो बहुत अच्छा रखता है हमें जो भी हम खाते पीते हैं वो हमारा बहुती अच्छा पच्छता है तो दोस्तों हमें इन दोनों चीजों का बना लेना है चूरन इसको आप जिस चीज से साइंच चिल सिल्वट्टे पर भी आप इसको पीश सकते हैं अब दोस्तों आपको इसमें एक चीज और एट करने हैं उसके बाद में आपका नुसका बहुत ही जल्दी तयार हो जाएगा तो दोस्तों इसमें आपको ऐसी चीज लेनी है जिसको मिला करके आप इसको खा सकते हैं दोस्तो वो है गुड जी हा दोस्तो गुड चाहे नया हो चाहे पुराना हो आपको इसा भी गुड ले सकते हैं जैसा आपके पास है तो दोस्तो हम इसको कर लेंगे कद्दू कस छोटा सा हम कद्दू कस लेंगे और इसको ग्राइन कर लेंगे तो दोस्तो इसको जल्दी से जल कुल फिरी है तो दोस्तो वीडियो अगर पसंद भी आ रहा है तो लाइक जरूर कीजिएगा दोस्तो अब इसमें गुर डाल के इसको अच्छी तरह से अपने उंगलियों से दबा दबा के मसल मसल के इसको मैश कर लेंगे इसमें मिक्स कर लेंगे दोस्तो ताकि यह हमारा गु जो फूल जाएंगे मोटे हो जाएंगे आप खुबसूरत दिखने लगेंगे तो दोस्तो यह आपको इसका इस्तिमाल कैसे करना है कप करना है मैं आपको बता रही हूं तो दोस्तो आपको इसका इस्तिमाल करना है और उसके का रात को सोते टाइम रात को सोते टाइम आप इ पी लीजिए या फिर आप पानी पी लीजिए जो भी आपके पास एवल एवल हो